इसका एक एक एए और वी गिवने और अएसा करें कि अगर एपस भी मॉड में फाइंड तो इसकी वेलू इक्वल होती है ओर दूए और अगर एपस माडल करें है और अगरन प्लस बी गषा दो एंदें थर्टीन मॉट पाइफ की वालू आएगी और अगर हम जी रोटी को सम कर लेंगे तो हमारा आंसर आजाएगा फाइनली माली जी के अगर यह बड़ी वैलू और भी आती है तो लास्ट में आप एक काम और भी कर सकते हैं कि इस इक्वास टू दिस मॉड था क्या है कि जिरो प्रस्टी यो आपने थी भी इंटिफाई किया उसका भी आप मॉडल देविजिए इसी तरसे माली जी कि आपको टेन इंटू थर्टीन मॉड फाइब आपको फाइन दना है तो आप इसको ऐसे लेक सकते हैं कि तेन मॉड फाइब मॉल्टिप्लाइब देटीन और आप अगर तू थर्टी मॉड फाइब अलग से भी करेंगे तो उसकी वेलोगी जीवाइब इसका मतलब दोनों इक वलें तो आपको जो मैथमेटिक से उसको आप इस तरह से कर सकते हैं इसमाली के अगर आपको एंटू दू दू सी इंटू दी मॉड एम करना है तो उसक इसके बार इसमें मॉल्टिप्लाइग इंटी से और फिर से आप मॉर्ण मॉल्टिपल स्टेप्स में यह उप्रिशन परफांग रह सकता है तो कई बार हमारे कॉम्टेटिव कोडिंग में ऐसा गिवन होता है कि हमें इस तरह का मॉडिलर एक्स पॉनिशेशन करना है कि इसके बाद हमने यह चेक्किया था कि अगर हमारा एंड इवन है वो हमने की पाहिं टरटिय सक्टेटिव एक पाहिं इस परती है वी के सब्सक्ट पॉन खाल रदेट प्रम करना है कि देंस का उसके बाद । चलुआ करेंगे तो पहले उसके बाद जब से भीड़ी एंग पॉर्स करेंगे निस का थे प्ली बंड हों सकती है आप म allons करीजिए अदेन के बार इस वाले पाइट कर री जो मॉड आया है इसमे एक को मुल्ट्प्लाइ कर दिजिए एंद अगेन आपसका मॉदल देखते हैं इस तरह से आपको इस लाइन को चेंज कर सकते हैं इस से तो इस्टेप बाइश ने का मॉडलियर्टी का दिख था कॉंस्ट इसको और करके दिख लिए यहां पर हमने क्या करना है कि एक एम को एक मैकरो बना देते हैं लट आप देखिए मैं एस मई एम इस वालू वालू उप्की लिजलिया बहुत बड़ी वैदरू दी जाती है लेकिन यहां पर ने देख चोटी से सब्लीव लेकर ना चाहा और इस पावर फंक्शन में आप देख रहे हैं कि अगर एंगर जीरो है तो हम वन रिटर्ण करना है यह बेस्केस है अदर वाइस हमने पी फाइन के लिया है यह रिष्ट द पावर न बाइटू और अगर एंगे बने तो पी हमने सब्सक्राइब करने के बाद जबांसर आएगा उसको अगें मौड करते हैं कि में जिसमें हमने यह और एंग को इंपुट ले लिया है और हमने एक्स पाइंड किया जो की पावर ऑफ ए रिष्ट दू पावर एंड मॉडिलस एंड वैलू को रप्रेजेंट करता है करन करके देखते हैं इसको कि माली आपको टू रिष्ट दू पावर एलेवन की जो वैलू होती है वो तू जिरो फोर एट होती है और टू जिरो फोर एट में जब आपको मॉल्टिप्लाई करेंगे मॉडिलस जब आप लेंगे 15 से तो इसका अंसर एट हाना चाहिए एक और एग्जम्पल ले लिज़ते हैं माली जी के होए टू रेश्ट पावर अटी जम्रेट करने लिए अब देख सकते हैं कि इट रिदूसेस दे वैलू तू अवेरी शॉर्ट वैल्यू बढ़ी आती और कॉम्टेटिव पोटिंग में यूजरी हम क्या करते हैं कि संपल एंड की वैलू टेन देश्ट पावर सेवन टेन टेन टेस्ट पावर सेवन लेना है तो वन के बाद सब्सक्राइब रंगर करके देखते हैं माली आपको तू रेश्ट पावर थर्टीफॉर जिए करना है तो इसमें रेंज में आंसर दे दिया मतला कि मुझे सेवन डिजट के नमर में देखते हैं और अगर आप और बड़ा नमबर टेक करना चाहते हैं टिर्टीफ यूड पावर फिफ्टीफे सिखने गिया तो वन सेट फैएंग तू लेस्पर फटीछ पर फिटेसिक्स बिग अबर थे जो इसने कर दिया जो आपका आंसर ब सब्सक्राइब मैं ता कि ये रेंग में फाल चना लगी So this is the concept of the modular exponentiation that we discussed in this lecture. This can be used in many of the competitive coding problems. Thanks for watching this video.